हर घर में फेमस एकदम सादा सिंपल aloo matar tamatar ki sabji, जो हर घर में पसंद की जाती है, हर हर मौके पे बनती है, चाहे पूड़ियों के साथ, रोटी के साथ, चावल के साथ। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं। मैंने थोड़ा सा कढ़ाई रख ली और उसमें थोड़ा सा ऑयल डाल लिया। ऑयल के बाद मैंने ये आलू उबाल लिए थे, नए आलू हैं तो इनको छील के पहले से ही और फिर उबाल लिया था, लगभग तीन सीटी ले ली थी। अब इनको हम बारीक बारीक फोड़ लेते हैं। देखिए गरम है, गरम की वजह से मेरा हाथ थोड़ा सा जल रहा है, तो मैं अब इसको एक करछली ले लेती हूँ और उसकी मदद से थोड़े थोड़े मैं इसको बारीक करके काट लेती हूँ इस तरह से, आप देख पा रहे होंगे। तो देखिए आलू मेरे कट गए हैं सभी। अब चलते हैं हम कढ़ाई की तरफ। कढ़ाई मेरा ऑयल पहले ही गर्म हो गया है। अब इसमें डाल देते हैं हम थोड़ा सा जीरा। जीरा जब तक दूसरी चीज़ ना डालें, जीरा चटक के ऊपर ना आ जाए। अब डाल देते हैं हींग। तो अब इन अब डाल देते हैं थोड़ी सी हरी मिर्च बारीक कटी हुई। अब इनको अच्छे से भून लेते हैं। तो जीरा, हींग और ये मिर्च भुन जाए तभी एक अच्छा टेस्ट आता है। तो अच्छे से भून लेना है इनको। ये देखिए इस तरह से भून लेना है। हमारे ये सारी चीज़ें भून गई हैं। अब डाल देते हैं हम हल्दी। हल्दी को भी हम अच्छे से चला के भून लेते हैं। सब्जी का टेस्ट जो है ना, वो भूनने, मसाले भूनने में ही है। अब डाल देते हैं हम टमाटर। टमाटर को अच्छे से चला चलाते हुए बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएं तब तक हम इनको तैयार करेंगे। टमाटर हमारे सॉफ्ट हो गए हैं। अब यहीं पे डाल देते हैं हम मटर। देखिए मटर और टमाटर हो गए हैं, इनको डाल दिया है हमने। अब यहाँ पे हम डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। नमक यहाँ इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि हमारा नमक डालने से टमाटर भी जल्दी सॉफ्ट हो जाएंगे और मटर भी सॉफ्ट हो जाएगा। तो इसी स्टेज पर नमक डालना है। अब इनको अच्छे से देते हैं चला। देखिए हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। अब यहीं डाल देते हैं हम थोड़ी सी लाल मिर्च। लाल मिर्च डालते टाइम ध्यान रखेंगे, हमने हरी मिर्च का भी यूज किया है। तो अच्छे से चला लेते हैं सभी चीज़ों को। देखिए टमाटर हमारे सॉफ्ट हो गए हैं, बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं नमक डालने से, आप देख पा रहे होंगे। और अब डालेंगे हम यहाँ पे आलू जो हमने बारीक करके लिए थे, उनको डाल देते हैं। अब इन सारी चीज़ों को हम कर लेते हैं मिक्स।
अच्छे से चलाते हुए। यहाँ पे याद दिला दूँ फ्रेंड, अगर मेरी रेसिपी अच्छी लग रही है तो लाइक, शेयर और कमेंट में मुझे बताइएगा एकदम सादा आलू टमाटर की सब्ज़ी आपको कैसी लगी। और नई रेसिपी अगर देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन दबा दीजिएगा, जिससे नई नई रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो देखिए, ये मैंने सभी चीज़ों को मिक्स कर लिया है। अब यहाँ पे हम डालेंगे जितना हमें पतला रखनी है सब्ज़ी या गाढ़ी रखनी है, जैसे आप खाते हैं। तो मुझे तो थोड़ी पतली ही बनानी है, पतली ही पसंद है, तो उसी के अकॉर्डिंग हम डाल देते हैं पानी। मैं ठंडा पानी यूज कर रही हूँ, अगर आपको जल्दी से बनानी है ना सब्ज़ी तो यहाँ पर गर्म पानी करके डालिएगा, तो एकदम फटाफट बॉयल आने में देर नहीं लगती है और एकदम हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार हो जाती है। तो देखिए, इतना पानी मुझे डालना था, मैंने डाल दिया है। अब हम इसको छोड़ देते हैं पाँच मिनट के लिए, अच्छे से चला के सभी चीज़ों को मिक्स करके छोड़ेंगे पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट के बाद चेक करते हैं सब्ज़ी हमारी कैसी हुई। तो देखिए, पाँच मिनट हो गए हैं, सब्ज़ी हमारी बनके तैयार हो गई है। अब हम एक दो चीज़ और डाल देते हैं, थोड़ा डालेंगे अच्छे टेस्ट के लिए गरम मसाला, जिससे हमारी सब्ज़ी खुल जाए, और डाल देते हैं लास्ट में हम हरा धनिया। तो देखिए फ्रेंड, एकदम ये सब्ज़ी फटाफट बनके तैयार हो गई ना। लगभग हमको कुल मिला के छः सात मिनट लगे हैं सब्ज़ी बनाने में। तो देखिए, अब इस सब्ज़ी को आप इंजॉय कर सकते हैं चावल के साथ, रोटी के साथ, पूड़ियों के साथ, किसी भी मौके पे बनाइए, एकदम फटाफट बन जाती है। कोई भी मेहमान आ जाए एकदम बना के दे दीजिए और हर कोई इस सब्ज़ी को खा के एकदम खुश रहता है। तो थैंक यू फ्रेंड, एंजॉय कीजिए।